जूँ जिसका नाम सुनते ही हमारे सिर में खुजली होनी शुरू हो जाती है बच्पन में आप में से कई लोगों को जूँ की समस्या का सामना करना पड़ा होगा लेकिन जूँ असल में इंसान के बालों में ही क्यों रहती है और ये बालों में जीवीत कैसे रहती है जू को खत्म करना इतना मुश्किल क्यों होता है जू आखिर सिर्थ तक पहुंचती कैसे हैं और इसे कैसे हटाया जा सकता है आज हम जू के जीवन चक्र से लेकर उससे संबंधी तक कई रोचक तथे आपको बताने वाले हैं बस आप वीडियो में आखिर तक हमारे साथ बने जू को बहुत से लोग लीख भी कहते हैं लेकिन असल में दोनों बहुत अलग अलग होते हैं जू के अंडों और उनके बच्चों को लीख कहा जाता है यदि किसी इंसान के बालों में जू हो जाएं तो खुजली करते करते उसका बुरा हाल हो जाता है वो रात को ठीक से सो नहीं पाता है उसके बालों से बद्बू आने लगती है और अन्य लोग उससे दूरी बनाना शुरू कर देते हैं जू असल में दो प्रकार की होती है एक वो जो इंसानों और मैमल्स के बालों में पाई जाती है और दूसरी पक्षियों वो अन्य जीव जन्तूं की बॉड़ी पर रहती है जू का साइंटिफिक नेम पेडिकूलस हुमेनस है बालों में पाई जाने वाली जू को पेडिकूलस हुमेनस कैपिटीज कहते हैं आसान भाशा में इसे सकिंग लाइस भी कहा जाता है यानि वो जू जो खून चूसती है वहीं शरीर पर रहने वाली जू को पहुंच जाती है तो दोस्तो कई तरीकों से जू बालों तक पहुंच सकती है जू एक सिर से दूसरे सिर में बहुत तेजी से ट्रांसवर होती है साथ में रहने से साथ में खाने से सोने से समय विताने से जू सिर तक पहुंच जाती है जू वाले लोगों की चीज़ें जैस करना पड़ जाता है जू का जीवन चक्र एक अंडे से शुरू होता है एक मादा जू दिन में 5-10 अंडे देने में सक्षम होती है ऐसे में आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कितनी तीजी से विकास करती है जू का अंडा पीला या सफेद रंग का होता है और ये इतना छोट होता है कि इसे आंखों से देखना काफी मुश्किल होता है जू के अंडो को निट्स कहा जाता है करीब एक हफ़ते के बाद जू के बच्चे अंडो से बाहर निकलना शुरू कर देते हैं जू के बच्चों को निफ भी कहा जाता है और इनका रंग डल यलो होता है पैदा हो 0.3 mm का होता है इनकी शेप ठोड़ी ओवल होती है जूं का जीवन चकर करीब 30 दूनों का होता है एक महिला के शरीर में जूं 25 से 30 दिनों तक जीवित रह सकती है तो वहीं पुर्षों में इनकी लाइफ स्पैन कम देखने को मिलती है पुर्षों के सिर में जूं आमता और पर 20 दिनों तक जिन्दा रह सकती है जूं जब इनसान का खून चूसती है तो वह अपना सलाइवा खोपड़ी में इंजेक्ट करती रहती है और यहीं वज़ा है कि इनसान के शरीर में खून के ठक्के यानि की क्लॉटिंग नहीं होती जूं के पंजे काफी जादा मजबूत होत हैं और इनकी पकड भी काफी जादा मजबूत होती है जूं को बालों से निकालना इसलिए इतना मुश्किल होता है क्योंकि यह स्किन को बुरी तरफ से जकड़े रहती हैं आप सोच रहे होंगे कि जूं बालों में ही क्यों रहती है खून तो यह अन्य हिस्सू से भी का विकास होगा कहा जाता है कि भारत में जूं अमेरिका से आई हैं लेकिन अमेरिका और एफ्रिका में आज जूं की समस्या बहुत ही कम हो गई है आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बार एफ्रिका के कई हिस्तों में जूं की समस्या बहुत बढ़ गई थी और इससे बचने के लिए लोगों ने अपने सिरों में डीडी टी पाउडर लगाना शुरू कर दिया था जो एक प्रकार का पेस्टिसाइड होता है सिर में पाई जाने वाले जूं बालों के बाहर केवल एक या दो दिनों तक ही जिन्दा रह पाती हैं जूं की लगभग 532 प्रजातियों की से आपके सिर की जूं चली जाएंगी तो यह आपकी गलत फैमी है जूं की समस्या 5-15 साल के बच्चों में सबसे जादा अधिक देखने को मिलती है दिन भर स्कूल और अन्य बच्चों के साथ खेलने और मिलने के कारण एक सिर से दूसरे सिर में जूं आसानी से पहुंच ज है आप चाहें अपने सिर को पानी में भिगो लें साबुन से दो लें या फिर कुछ और तरीके अपना लें यह आसानी से सिर से जाती नहीं है जूं होना कोई बीमारी नहीं है बलकि यह एक समाने से प्रक्रिया है साथ ही जूं होने से इंसान के स्वास्त पर भी जादा अस कोई भी उसके आसपास रहना या बैठना पसंद नहीं करता है इसलिए सिर्ष से जूँ को निकालना बहुत ज़रूरी है सिर्ष से जूँ को निकालने के कई तरीके हैं एक तरीका जो आपकी ममी ने बच्पन में ज़रूर अपनाया होगा वो है कंगी से बाल बनाना कंगी के दांत बहुत बारीक होते हैं और उनमें जूओं और लीख असानी से फ़स जाती हैं इसे जूओं निकालने का एक पारम पर एक तरीका भी कहा जा सकता है कई दिनों तक रोजाना कुछ देर कंगी करने से जूओं की समस्या से काफी हद तक निजात मिल जाती है सिर से जूं को पूरी तरह से निकालने के लिए साफ सफाई का विशिश ध्यान रखें समय समय पर अपने बालों को धोते रहें बाल धोने के लिए आजकल बजार में कई प्रकार के शैंपू और केमिकल्स आ गए हैं जिनकी मदद से काफी जल्दी सिर के जूं खत्म की जा सकती है जूं की समस्य से बचने के लिए ऐसे लोगों से दूरी बनाए रखें जिनके सिर में पहले से ही जूं मौजूद हैं खास दोर पर अपने बच्चों को इसके बारे में जरूर बताएं कि स्कूल में जूं वाले बच्चों के साथ न बैठें या उनसे थोड़ी दूरी बना कर रखें हाला कि ये भी उन्हें जरूर बताएं कि किसी भी बच्चे के साथ अलग बरताव न करें एसा बरताव करें कि उसे ओकोर्ट भी ना लगे और आप जूं से भी बच जाएं सिर से जूं खत्म करने के लिए आप डॉक्टर्स की भी सला ले सकते हैं कई बार जूं के कारण बालों के अंदर सडन होने लगती है वो बास मारने लगते हैं सिर में पिंपल्स और दाने भी निकलाते हैं यदि ऐसी कोई समस्या हो तो तुरंथी डॉक्टर से परामर्श लें जूं निकालने के लिए आप नीम के पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं कुछ नीम की पतियां ले और उन्हें पीस कर पेस्ट बना लें अब वो पेस्ट कुछ देर के लिए अपने सिर में लगा कर रखें और थोड़ी देर बाद शैंपू की मदद से बाल अची तरह से वाश कर लें कुछ दिन तक ऐसा करने से जू से निजात मिल जाएगी इसके अलावा सिर में आप टीटری ओल का भी इस्तमाल कर सकते हैं इससे भी जू की समस्या में काफी राहत मिलती है तो दोस्तों ये थी जू के बारे में पूरी जानकारी दोस्तों मुझे यकीन है कि आज से पहले जूँ के बारे में इतनी बारीकी से आपको किसी नहीं बताया होगा और ना ही कभी इतनी जानकारी आपको कहीं पढ़ने को मिलेगी अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को अधिक से अधिक शेर करें लाइक करें और कमेंट में ज़रू बताएं कि क्या आपके सिर में कभी जूँ थी या नहीं हमें आपके कमेंट का इंतजार रहेगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आप से फिर मिलेंगे एक नई वीडियो और धेर सारी रोचक जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार